हेलो दोस्तों, Study Keeda एजुकेशन में आपका स्वागत है। मैं हूं गौरव सैनी एंड आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले तो Welfare Inspector की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। देन उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा कि आप कहाँ से जो इसकी जो एजुकेशंस हैं, क्वालिफिकेशंस हैं, वो आप कहाँ से कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो। देन उसके बाद में हम डिस्कस करेंगे कि admission का प्रोसेस क्या है, उनके सेंटर्स कहाँ पे हैं, देन उनकी फ़ीस स्ट्रक्चर कितना है। ठीक है, देखो सबसे पहले तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखते हैं। देखो well staff and welfare inspector के नोटिफिकेशन के अंदर यही एक क्वालिफिकेशन ज़्यादातर हर एक नोटिफिकेशन यही रहती है हर एक जोन की, तो मैंने ये उठा लिया है। ठीक है, तो ग्रुप सी एम्प्लॉयज़, तो लेवल वन से लेके लेवल फाइव तक जो जो भी कर्मचारी हैं वो Welfare Inspector के लिए एलिजिबल होते हैं। Welfare Inspector एक लेवल सिक्स की पोस्ट है, बयालीस सौ ग्रेड पे की। ठीक है, देखो तो सबसे पहले तो जो ये क्वालिफिकेशन है वो सभी के लिए ज़रूरी नहीं है कि भाई आपके पास होना ही चाहिए, लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको कर सकते हैं, बाद में फ्यूचर में आपको ये काम ही आता है। अगर आप भाई सोच रहे हैं कि मैं मैं लेवल फाइव के अंदर हूँ, मुझे तो खाली ग्रेजुएशन ही चाहिए एंड थ्री ईयर कंप्लीट हो जाए बस इतना ही सफिशेंट है, तो भी मैं एलिजिबल हूँ। लेकिन अगर आप ये कर लेंगे तो वो ट्रांसफ़र अगर आप लेंगे तो उन चीज़ों के अंदर वो आपको हमेशा काम ही आएगी। ठीक है, तो ये आप करके रखें, <clears throat> इससे कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है इतना, यानी इसकी फ़ीस की कॉस्टिंग भी नहीं है एंड आप इसको आराम से कर सकते हैं। और देखो सबसे पहले तो आपका अंदर क्या होना चाहिए, diploma in labour welfare या सोशल वेलफेयर होना चाहिए आपके पास, या फिर diploma in labour law होना चाहिए। Then L L B with papers in labour law, then इसके बाद में post graduation in diploma diploma in personnel management के अंदर होना चाहिए, या फिर M B A with papers in personnel management. ठीक है, अगर किसी के पास एम बी ए भी है तो वो भी पर्सनल मैनेजमेंट या एच आर के अंदर अगर किसी का है तो वो भी एलिजिबल हो जाता है Welfare Inspector के लिए। ठीक है, अभी एलिजिबिलिटी कहाँ कहाँ ज़रूरी है, ठीक है, तो आइए अब देखते हैं। देखो सबसे पहले तो इसकी एलिजिबिलिटी थोड़ी कंफ्यूजिंग सी रहती है। देखो सबसे पहले तो इसके अंदर लिखा हुआ है अठारह सौ ग्रेड पे जो नए नए जो ट्रैक मेंटेनर्स हैं, जिन्होंने पॉइंट्समैन हैं या फिर और भी ट्रैक मशीन्स के अंदर जो गए हैं बंदे जिन्होंने ज्वाइन किया है अभी अभी अट्ठारह सौ ग्रेड पे पे, ठीक है, तो वो उनको जब सात साल हो जाएंगे सर्विस के अंदर एंड ऊपर जो भी मैंने अभी दिखाए हैं एलिजिबिलिटी, उसके अंदर से कोई भी एक एलिजिबिलिटी अगर उनके पास में है तो वो एलिजिबल हो जाते हैं एग्जाम को देने के लिए। ठीक है, तो आप अभी से करके रख लीजिए। अगर आपने अभी अभी ज्वाइन किया हुआ है तो प्राइवेट आप देखो सबसे पहले तो रेगुलर कोई भी डिग्री हम ले नहीं सकते हैं रेलवे में रहते हुए। ठीक है, तो रेगुलर डिग्री तो आप कोई भी ले नहीं सकते, तो इसलिए आप उसको डिस्टेंस से हम जो कोर्सेज हैं वो कर सकते हैं। labour law में Diploma कर सकते हैं, labour law सोशल वेलफेयर के अंदर आप Diploma कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आप डिस्टेंस लर्निंग से कर सकते हैं। ठीक, रेगुलर डिग्री आप कोई भी रेलवे में रहते हुए नहीं कर सकते, इस बात का ध्यान रखें। ठीक, तो जो नए स्टूडेंट जिन्होंने अभी नए जो बच्चे हैं जो अभी रेलवे में आए हैं तो वो इसको कर सकते हैं। इन फ्यूचर कभी भी फॉर्म निकले तो कम से कम आप एलिजिबल रहें। फिर आप सोचेंगे यार अभी तो सात साल की सर्विस है इसमें तो लेंथ में, तो कोई बात नहीं, करके रखो यार आप, क्या उसमें क्या। देखो अब नेक्स्ट इसके अंदर क्या है कि जो अट्ठाईस सौ ग्रेड पे के अंदर है या चौबीस सौ ग्रेड पे में है, अगर उनको पाँच साल हो गए हैं सर्विस में, जिनके पास बस जो ग्रेजुएट नहीं है, नेक्स्ट पॉइंट के अंदर दिखाई देगा, इसके अंदर देखो, इसके अंदर लिखा हुआ है हु आर ग्रेजुएट, और इसमें इस दोनों पॉइंट में यही डिफरेंस है, यहाँ पे ग्रेजुएट नहीं है, ठीक है, तो उन्हें कम से कम पाँच साल सर्विस के अंदर होना चाहिए, ठीक है। देन नेक्स्ट क्या है, या फिर देखो इसके अंदर लास्ट लाइन लिखा है अदरवाइज पाँच साल टुगेदर इन दिस ग्रेड, इन दोनों ग्रेड्स के अंदर या फिर पाँच साल होने चाहिए। अगर जो आ, क्या नाम है higher grade grade does not fall in the normal line of advancement, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट के अंदर क्या है कि जो अट्ठाईस सौ ग्रेड पे के अंदर है या फिर चौबीस सौ ग्रेड पे में है, जो ग्रेजुएट हैं जिनका प्रोबेशन जो पीरियड है वो कंप्लीट हो चुका है, तो वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं। वो सिंपल ग्रेजुएट हैं, वो भी एलिजिबल हैं, ठीक है। अब उनके पास में चाहे labour law में Diploma हो नहीं हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, सिंपल ग्रेजुएट है वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। अगर जैसे कि कुछ सीनियर क्लर्क्स हैं, उन्होंने अट्ठाईस सौ ग्रेड में ज्वाइन किया हुआ है, तो उनका अगर प्रोबेशन का जो पीरियड है वो सक्सेसफुली पूरा हो चुका है, ठीक है, दो साल रहता है, तो वो अगर कंप्लीट हो चुका है तो सिंपली वो उसके लिए एलिजिबल है, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद में क्या है, फिफ्थ पॉइंट क्या है कि जो लेवल टू के अंदर हैं या फिर लेवल थ्रू लेवल तीन के अंदर हैं और जो ग्रेजुएट हैं एंड जिनको यानी कि सात साल हो चुके हैं, who have not he have not completed not less than seven year on the date of notification, notification आने तक उनको यानी सेवन जिनको सात साल नहीं हुए तो वो भी एलिजिबल हैं इसके अंदर, ठीक है। और या फिर उन दोनों का जो लेवल टू या फिर लेवल थ्री, उन दोनों का अगर टोटल अगर देखें सर्विस के अंदर तो उनके अंदर उनको सात साल हो गए हो, ठीक है। तो ये एलिजिबिलिटी इसके अंदर बताई गई है, ठीक है। अब अब बात आई उसकी यानी कि ये कि आप यानी ये कोर्सेज करें कहाँ से, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर हम यही बताने आए कि पहले तो पहले हमने एलिजिबिलिटी अब डिस्कस कर ली है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कि labour law में diploma in labour law और diploma in labour welfare हम कहाँ से करें। देखो इसके अंदर एक यूनिवर्सिटी है, वैसे आप कहीं से भी कर सकते हैं, लेकिन काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे तो मैंने वीडियो बनाई इसके ऊपर। भारती एक भारतीय विद्यापीठ पुणे में एक यूनिवर्सिटी है, यहाँ से आप ये कोर्सेज कर सकते हैं। काफ़ी मेरे कॉन्टैक्ट के अंदर तीन चार बंदे हैं जिन्होंने यानी यहाँ से की हुई है, तो आप भी यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। ये पुणे में यूनिवर्सिटी है, इसके सेंटर्स हैं। अब हाँ देखो इसके सेंटर्स हैं पुणे में, न्यू दिल्ली में एंड नवी मुंबई में, कोल्हापुर में, कराड़ में, सांगली में और सोलापुर में इसके सेंटर्स हैं। तो अब काफ़ी बच्चे भाई पूछेंगे कि सर फिर इसको फॉर्म कैसे भरेंगे। देखो ऑनलाइन फॉर्म आप भर सकते हो। मेरी कल ही बात हुई थी, जो इनके काउंसलर हैं उनसे मेरी बात हुई थी, तो उन्होंने बताया कि आप सिंपली उनको डॉक्यूमेंट्स अगर भेजेंगे, जैसे इसके अंदर क्या क्या मांगा हुआ है, टेंथ ट्वेल्थ की कॉपी मांगी हुई है, मार्कशीट्स आपकी ओरिजिनल कॉपीज़, ये सिंपली आपको स्कैन करके देनी है, ठीक है। Then migration certificate, gap certificate, bonafide और age proof, Aadhaar card, Aadhaar card link, mobile number, तो ये सारी चीज़ें आपको वो स्कैन करके सिंपली उनको भेज देनी है। वो आपको एड्रेस, वो कॉन्टैक्ट, ईमेल आईडीज़ आपको दे देंगे, तो वहाँ पे आप सिंपली उसको स्कैन करके भेज देना एंड आपका जो रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। admission और ये सारी चीज़ें आपकी ऑनलाइन हो जाएगी, लेकिन आपको एग्ज़ाम देने के लिए जाना पड़ेगा, ठीक है। तो नॉर्थ साइड के जो बच्चे हैं वो न्यू दिल्ली को चूज़ कर सकते हैं एग्ज़ाम देने के लिए। तो जब भी एग्ज़ाम हो उनको दिल्ली जाके ये एग्ज़ाम देना पड़ेगा, ठीक है। ये मेरी बात हुई कि भाई आपके सेंटर्स यानी कि वेस्ट बंगाल साइड में या फिर इस तरफ में है, तो उन्होंने बताया कि अभी मेरे से अभी हमारे जो सेंटर्स हैं, एग्ज़ाम सेंटर्स हैं, वो वहाँ पे नहीं है, आपको एग्ज़ाम देने के लिए न्यू दिल्ली आना पड़ेगा। साउथ में है तो आप पुणे आपको आना पड़ेगा, सोलापुर, इस तरफ हब जो है वो एग्ज़ाम सेंटर्स हैं। जब आप फॉर्म भरोगे इसका तो आपको एग्ज़ाम सेंटर्स दिखाई देंगे, तो उसके अकॉर्डिंग अपनी लोकेशन के अकॉर्डिंग उसको चूज़ करें एंड यहाँ से आप कर सकते हैं। तो पूरे यानी कि वो बता भी रहे थे कि काफ़ी यानी पूरे इंडिया से काफ़ी जो बच्चे हैं वो यहाँ पे अप्लाई करते हैं। सबसे पहले तो यूनिवर्सिटी है वो ठीक है, यूजीसी अप्रूव्ड है एंड काफ़ी पुरानी यूनिवर्सिटी है, ठीक है, तो ट्रस्टेड है, तो यहाँ से आप आराम से labour law कर सकते हैं, ठीक, labour law में Diploma कर सकते हैं। तो सिंपल कॉस्ट ऑफ एप्लीकेशन हो गया आपके दो सौ रुपये एंड हज़ार रुपये लगेंगे आपके admission फ़ीस के, ठीक। अब इसका पूरा फीस का स्ट्रक्चर भी देख लेते हैं भाई, पूरा फीस का स्ट्रक्चर इसका कितना है। तो इसमें काफ़ी कोर्सेज हैं जो आप करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं साथ साथ। देखो diploma in labour law and labour welfare, तो इसकी फ़ीस कितनी होगी, हज़ार रुपये मैंने बताया था, बताया था आपको admission fees. Then tuition fees हो गई आपकी दस हज़ार पाँच सौ एंड ग्यारह हज़ार पाँच सौ में आपका जो है Diploma हो जाएगा। एंड इसके लिए आपकी Eligiblity क्या है, any graduate in any discipline, ठीक है। आपने कहीं से भी ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप ये जो Diploma है वो ले सकते हैं। देन उसके बाद में इसकी ड्यूरेशन कितनी है, इसकी ड्यूरेशन है एक साल, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी से करें सबसे पहली बात तो। देन उसके बाद में इसके इससे रिलेटेड अगर आपको किसी से बात करनी है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैं आपको मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा, आप वहाँ से जो काउंसलर्स हैं उनसे आप बात कर सकते हैं, ठीक है। तो आप मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा, वहाँ पे बात कर दीजिए। देन फीस स्ट्रक्चर हमने डिस्कस कर लिया, Eligiblity welfare inspector के हमने डिस्कस कर लिए है अच्छे से। फिर भी आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इससे पहले भी हमने welfare inspector पे एक वीडियो बना रखी है, जिसके अंदर हमने भाई एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा, सिलेबस क्या रहेगा, पेपर्स इसके कैसे आते हैं, वो सारी चीज़ें हमने डिस्कस की हैं। एंड Welfare Inspector से रिलेटेड हमने इंटरव्यूज़ Welfare Inspector के वो भी डाले हुए हैं। देन पेपर्स, प्रीवियस पेपर हमने बहुत सारे पेपर अपने टेलीग्राम चैनल पे डाले हुए हैं, ठीक है। एंड बीच बीच में क्विज भी हम टेलीग्राम चैनल पे लेते रहते हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़े। और भी ये जो ब्रोशर है मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, आप इसको वहाँ पे जाके देख सकते हैं। admission इसके कब स्टार्ट हैं, ये इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। admission इसके स्टार्ट हैं मई से, अभी अभी मार्च एंड में ख़त्म हुए थे, देन वो बता रहे थे कि मई में स्टार्ट होंगे admission, ठीक है। तो आप admission अगर लेना चाहते हैं तो आप मई से ले सकते हैं, ठीक है। एंड इससे रिलेटेड जो कॉन्टैक्ट डिटेल है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे सकता हूँ, दे दूँगा, ठीक है। तो please like, share and subscribe our channel Study Keeda. Thank you दोस्तों, बाय बाय।